गुरुदेव और मगैति के चर्ण में गुटि-गुटि नवन आप सभी को प्रणाओं इसके पिछले वीडियो में पुर्जी गुरुदेव ने समझाया था कि आपत्ति काल क्या होता है आपत्ति काल में सामानी जीवन क्रम को छोड़ कर आपत्ति काल के अनुरूप कारे करना चाहिए आए जानते हैं अब इससे आगे नए युग का जन्म होनी जा रहा है दो बाते होनी है एक युग निर्माण की दूसरा निर्माण से पहले ध्वन्स होना है ध्वन्स भी होना है इमारत जब बनाई जाती है तब जमीन की खुटाई करनी पड़ती है पीछे मिट्टी डाल कर कुटाई पिटाई करते हैं और गठे को ठीक करके तब दीवार की चिनाई की जाती है नया मंदिर बनेगा खंडरी दीवार तोड़तुं ये गीत लड़कियां गाती रहती है आपने सुना नहीं है भगवान की जब अफ़तार होते हैं तब एक काम नहीं करते मात्र धर्म की स्थापना करते हुए नहीं आते वरन अनीती का धंस भी करते हुए आते हैं भगवान जब अफ़तार लेते हैं तब कल्यान करते ही नहीं आते वरन सफाया करते हुए भी आते हैं सफाया किये बिना नया नहीं बन सकता निर्मान के लिए धंस आवशक है धंस के बिना निर्मान संभव नहीं दोनों चीज़े आपस में मिले हुई हैं एक चीज का धंस ह होता है तो दूसरी चीज़ का निर्मान होता है एक आदमी मरता है तो दूसरा जन्म लेता है नई पीढ़ी पैदा करेंगे बहुत शांदार नई पेढ़ियां पैदा होंगी अफ्थारो की प्रक्रिया के साथ में दोनों बाते एक साथ जुड़ी हुई हैं एक और धन्सकी और दूसरी और निर्मान की परीत त्राणाय साधु नाम विनाशाय चाह दुश्कृताम साधु का उधार बाद में करेंगे पहले दुश्कृतों को मार कर खत्म करेंगे आप सोचते हैं कि भगवान आएंगे तो राम राजी लेकर के आएंगे शां और हाहाकार भी लेकर आएंगे विदया बरसाएंगे तो क्रोध भी बरसाएंगे दोनों तरह का संतुलन मिलता रहता है जब कभी परिवर्तन की संध्या वेला होती है परिवर्तन की संध्या में आपको ना तो कोई विशेश समय की मांग दिखाई पड़ती है ना कर्तव्य की पुकार्श नहीं पड़ती है और नहीं भगवान का अवतार दिखाई पड़ता है चारों और क्या हूँ रहा है आपको दिखाई पड़ना चाहिए अगर आप भी मूड ही बने रहे रोटी खाने और पैसा कमाने के लिए बच्चे पैदा करने तक के चक्र में ही पड़े र हम त्राटक साधना में बहुत अधिक हमने महत्व दिया है बंच कोशी उपासना में इस वर्ष हमने त्राटक को बहुत महत्व दिया है और कहा है कि आपकी मदद करने के लिए हम तैयार हैं ये आपत्तिकाल है इसलिए आप कोई विश्विश उपासना ना करें तो भी कोई हर्ज की बात नहीं आपके बदले हम कर देंगे आप अपनी उपासना थोड़ी देर करें तो भी काम चल सकता है नहीं गुरुजी हम तो योगभ्या सीखेंगे कुंडलनी जागरन सीखेंगे बेटे ये इतना सरल और सस्ता नहीं है जितना की तू समझता है इसमें सारे की सारे जीवन का कायकल्प करना पड़ता है अपनी व्यक्तित्व को और चरित्र को उल्टा पुल्टा करना पड़ता है ये शीर शासन है जीवन करम का अध्यात्म का जीवन का शीर शासन है तू कैसे बाजीगरी समझता है कि ये कर लूँगा वो कर लूँगा इसमें ऐसा कुछ नहीं है, वरन इसमें जीवन की दिशा उल्टी हो जाती है, जीवन को पल्टा जाता है, योगी की परिवाशा एक ही है, कि योगी दिन में सोया करता है और रात में जगा करता है, क्या मतलब है इसका ये आश्वत्थम प्रहारुव्यम अर्थार्थ पीपल का पेड़ है जिसकी टांगे उपर हैं जड़ें उपर हैं और उसकी शाखाएं एवं पत्ते नीचे हैं मतलब ये है कि दुनिया वाले जिधर चलते हैं उससे ये तरकीबें भिन्न हैं दुनिया वाले लोग के सोचने का जो तरीका है आकांग्षाओं इक्षाओं का जो धंग है उससे अध्यात्मिक जीवन की प्रक्रियाएं भिन्न हैं जेने अलग धंग से करना पड़ता है मैं आपसे निवेदन कर रहा था कि पूजा उपासना के बारे में सिद्धी चमतकारों के बारे में देवताओं के दर्शन के बारे में रिद्धी सिद्धी पाने के बारे में जो तरह तरह के खेल खिलवाड आप करते रहते हैं उसमें ना पढ़े तो अच्छा है क्योंकि आपकी लिए ये कठिन पड़ेगा आप पहली मंजिल पर ही टककर खाकर चकना चूर हो जाएंगे जब आपसे ब्रहमचर के लिए कहा जाएगा कि शारिरिक ब्रहमचर ये उतना आवशक नहीं जितना की मानसिक ब्रहमचर आवशक है तब आप दात निकाल देंगे और कहेंगे कि शारिरिक ब्रहमचर तो हमसे सत्ता नहीं फिर मानसिक ब्रहमचर की बात ही अलग है 24 घंटे हमारा दिमाग और आँखें दुराचार में लगी रहती हैं जब बेटे तेरी सारी शक्ती इसी में खर्च हो जाएगी तब फिर तेरा सहस्त्र सार चक्र कहां से जागेगा सहस्त्र सार चक्र में लगने वाली सारी शक्ती इसी में लग कर देंगे तब फिर वो जागेगा कैसे सहस्तर सार को जागरत करने वाला जो प्रकाश है वो तो आपकी आखों के रास्ते सारा का सारा वाइब्रेशन तरंगों में से नश्ठ हो जाएगा फिर आप कहेंगे कि गुरुजी हमारा सहस्तर सार जगा दीजिए तो कैसे जगाए हम इसके अंदर जो गर्मी थी उर्जा थी वो तो तुने खत्म कर दी इसी तरह आहार के आधार पर जो तेरा रक्त बनता है जिससे बनता है मन तमोगुडी अन अनीती बेमानी से कमाया हुआ अन हराम का कमाया हुआ अन खाकर के तुने उसे तमोगुडी बना दिया है उसे मैं कै सारे का सारा अन जिसे दुखाता है उसमें तमोगुण ही तमोगुण भरा हुआ है। पूरा परिश्चम चुका करके जुन खरीदा नहीं गया वो भी बेमानी का है। किविल चोरी या डाका डालकर लाया गया अन नहीं नहीं ये भी अभक्ष होता है। प्राचीन काल में पिपलाद रिशी, कडादी रिशी एवं अन ने दूसरे रिशी सबसे पहले इस बात के लिए योगभ्यास करते थे कि हमारे आहर के लिए अन कहां से आता है जिससे हमारा रक्त बनता है, शरीर बनता है, जिससे हमें अच्छा कर्म करना आता है और हमारा मन जिसमें अच्छे विचार आते हैं, वो कहां से बनता है, अन्ने से बनता है, बेटे, कान में उंगली लगा लेना, या हर वक्त, नाक में से प्राणयाम कर लेना भर, योगभ्यास नहीं है, योगभ्यास जीवन का उपक्रम है जिससे जीवन में परिवर्थन करना पड़ता है साधू को तपस्वी को अपने जीवन की प्रक्रिया उल्टी करनी पड़ती है साधू या ब्रहमड एक जीवन क्रम है जीवन की एक फिलोसफी है सोचने और काम करने का एक तरीका है धार निकाली जाती है लोहा ना हों तो लकड़ी की तल्वार नहीं बन सकती अध्यात्म मार्ग पर भगवान की कृपा अनुकमपा पाने के लिए आत्म शांती प्राप्त करने के लिए सबसे ज़्यादा एक ही चीज के जरुरत है दूसरी कोई नहीं और उसका नाम है व्यक्तित्व का परिश्कार, इसके लिए वहां से साधनाय शुरू करनी पड़ती है, जहां से मनश्य की अहार और व्यहार को सयमित करना पड़ता है, इंद्रियों पर सयम करना पड़ता है, कामिंद्रियों पर सयम करना पड़ता है, यह शुरुवात है, फि हमारा और हमारे भगवान का संबंध है आप यही रहे इतने पर भी यदि मन भागता है तो भगवान की किताबे पढ़िए भगवान की शक्ल देखिए भगवान से बातचीत कीजिए बातचीत नहीं कर सकते तो भगवान का ध्यान कीजिए ग्यान ध्यान की बात करके मन को पकड़ करके रखिए आज के लिए इतना है